हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Study Classes यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस vdo में मैं आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस लेके आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए vdo को बिना स्किप किए पूरा देखते रहिए। और अगर आप हमारे vdo को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही उसके साइड वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाले सभी vdo को आप देख सकें। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, बांग्लादेश में किस प्रकार का शासन है? देखिए, जितने भी क्वेश्चंस मैं आपके लिए इस vdo में लेकर आया हूं, अगर इनमें से किसी का भी आंसर आपको मालूम है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, संसदीय लोकतंत्र। बांग्लादेश में संसदीय लोकतंत्र चलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लूटो ग्रह की खोज कौन से सन में हुई थी? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, 1930। 18 फरवरी 1930 को अमेरिका वैज्ञानिक क्लाइड टॉम्बा ने एक बौने ग्रह की खोज की थी जिसका नाम प्लूटो था, प्लूटो रखा गया, जिसे हम प्लूटो के नाम से जानते हैं। लंबे समय तक यह हमारे सौरमंडल का नौवां ग्रह रहा, लेकिन बाद में इसे ग्रहों के परिवार से बाहर कर दिया गया और ग्रह होने का दर्जा वापस ले लिया गया। अब केवल 8 ही ग्रह हमारे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जयपुर का हवा महल किसका प्रयोग करके बनाया गया है, मतलब कौन से पत्थर का? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, लाल व गुलाबी पलुआ पत्थर। तो चलिए इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। हवा महल जो है राजस्थान की राजधानी जयपुर में है। इसे सन उन्नीस सॉरी उन सत्रह सौ निन्यानवे में राजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था। किसने बनवाया था? तो महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने। इस महल की खास बात यह है कि यह दुनिया में किसी भी नींव के बिना बनी सबसे ऊंची इमारत है। इसमें नौ सौ तिरपन खिड़कियां और छोटे-छोटे झरोखे हैं, इसलिए इसका नाम हवा महल रखा गया है। हवा इधर से उधर आर पार होते रहता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जहांगीर भारत का कौन से नंबर का मुगल बादशाह था? दोस्तों, अगर आप लोगों को vdo अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसका ऑप्शन, इसका आंसर ऑप्शन बी है सही आंसर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोकसभा में किस राज्य की दूसरी सबसे अधिक सीटें हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। लोकसभा में किस राज्य की दूसरी सबसे अधिक सीटें हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र। यहाँ पे अड़तालीस सीटें हैं, फोर्टी एट। और जो फर्स्ट पे है वो आपका उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे अस्सी सीटें हैं, एट्टी सीट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में कौन राज्य का प्रमुख होता है? मतलब स्टेट का प्रमुख किसको कहा जाता है, राज्य का? तो इसका सही आंसर है राष्ट्रपति। इस टाइम हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। काकोरी ट्रेन डकैती किस वर्ष में हुई थी? इस डकैती को ज़्यादा फेमस नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर ये पूछा जाता है क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 1925। और ये जो डकैती हुआ था 9 अगस्त 1925 को हुई थी और इसका मुकदमा 10 महीने तक चला था। और इसमें कौन-कौन शामिल थे? तो इसमें राम प्रसाद बिस्मिल जी और राजेंद्र नाथ लाहिड़ी और तीसरे आदमी जो थे वो रोशन सिंह थे और आखिरी जो चौथे आदमी थे, इन चारों को फांसी दी गई थी। तो चौथे आदमी थे अशफाक उल्लाह खान। इन तीन तीनों सॉरी चारों लोगों को फांसी दे दी गई थी दस महीने तक इनका केस चलने के बाद मुकदमा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन से पौधे का वैज्ञानिक नाम सोलम सोलनम ट्यूब्रोसम है? सोलनम ट्यूब्रोसम। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए आलू। आलू का वैज्ञानिक नाम है सोलनम ट्यूब्रोसम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दस नवा नवा प्रश्न, निम्न में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति कभी भी नहीं बने? दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आज तक कभी उपराष्ट्रपति ही नहीं बने थे। थे, थे हमारे APJ Abdul Kalam, missile man, जिनको हम मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं। चलिए दसवां प्रश्न देखते हैं। ये बहुत लोगों को पता होगा ये क्वेश्चन। निम्न में से भारत की कौन सी सबसे बड़ी ताजे पानी की पानी की झील है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वुलर झील।
तो ग्यारहवां प्रश्न है, सिक्किम कब भारत का एक राज्य बना? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1975। 26 अप्रैल को यह बिल राज्यसभा में पास हुआ और 15 मई 1975 को राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने इस बिल पर हस्ताक्षर किए थे। उस टाइम राष्ट्रपति कौन थे हमारे? फखरुद्दीन अली अहमद, उन्होंने हस्ताक्षर किया और 16 मई उन्नीस सौ पचहत्तर को सिक्किम को सिक्किम को भारतीय गणराज्य का बाईसवां प्रदेश बना लिया गया। तो कौन से नंबर का राज्य बना? बाईसवां नंबर का, बाईसवां नंबर का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारहवां क्वेश्चन, भारत का बाल शल्य चिकित्सक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए आकृत प्राण जायसवाल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूटान की आधिकारिक भाषा क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जोंगखा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आज का चौदहवा चौदह नंबर का प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए अंतर सरकारी संगठन का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डब्ल्यूटीओ। इसका फुल फॉर्म है World Trade Organization, World Trade Organization. चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, आज के इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, हेली धूमकेतु भारत के पास से कौन से सन में गुजरेगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2061 में। और इससे पहले या 1986 में दिखाई दिया था, अब नेक्स्ट टाइम यह 2061 में दिखाई देगा। और इसका खास बात यह है कि हम इसको नंगी आंखों से भी देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, जय हिंद, जय भारत।